बाई स्ट्रीट फूड पे मैं आपको खाना तो दिखाता है रहता हूं लेकिन मैं आपके लिए एक ऐसी आज वैन वाला खाना लेके आए हूं जहां पे सरदार जी उसको अपनी मर्सेडीस से कम नहीं मानते हैं सदार जी कहते हैं कि भाईया ये हमें कमा के देती है और इतना वक्षूबी कमा के देती है कि संतुष्टी हो जाती है हमें यहां पे आपको 6 वैज और 6 अलग-अलग नॉन वैज आइटम सर्फ की जाती है और सब कुछ इस वैन से होता है गर्मा गरम खाना बेन मेरी के अंदर पका के रखते हैं और फिर आपको गर्मा गरम प्लेट और ठाली में लगा के देते रहते हैं तो अगर आप भी शोकीन है बड़िया धाबा स्टाइल खाना खाने के होम स्टाइल खाना खाने के तो आपको इनके पास आना है कहा आना है कैसी एक खाना तयार करते हैं हर एक चीज़ पूरी वीडियो में मैं बताऊँगा वीडियो शुरू करने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी से जाके और मेरे चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए चलिए शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं मुह में पानी आ देने नाम दे चुके हो तो वो क्या है कैसे है सेटप क्या क्या करते हो क्या क्या खिलाते हो क्यों लोग इतने दिवाने जी सब वेज और नौन वेज दोनों चीजे सब करता हूं अपनी अब मेरे बानेटे में सब्सक्रान करके करें कि मिरे संद दिवान कोुछान ओर आप सेम देखते हैं सब्सक्राइब टो इसं अफिस वेज और नौन वेज दोनों चीजे को कि दोडो डनीज है आज थर्स्डे है तो थोड़ा नॉन वेज का मेन्यू कम है अधर्वाइस मेन्यू में डेली छे नॉन वेज रहते हैं चे वेज रहते हैं अरे वाँ तो पाजी कितने बज़े उड़ते हो सारा खाना तेयर करने के लिए सुबे सारी मॉनिंग राउंड 5 30 में स्टार्ट कर दे पनीर भुर्जी होगी या काली मिर्च पनीर हो गया तो इन चीजों को फिर सारा में तो एक बर पाजी मैं पहले सेट अप थोड़ा दिखाता हूं अपने विवर्स को और आप एक करके बताना कि क्या क्या मिलता है तो भाई मैं आपको दिखा देता हूं कि यह देखो यह है ओमनी वैन तो आपको जो मेरे सामने दिख रहा है यह ओमनी वैन है और इस ओमनी वैन के अंबर इन पाजी ने पूरा किचन सेट अप किया हूँ है वाई क्या बड़े-बड़े रेस्टांट अपना सेट आप ऐसा बनाते होंगे जैसा इन्होंने बनाया है मैंने फाइफ स् सिरफ और सिरफ खाना ही है तो यहां पर आपको कहाना है इस इस इनलाच को बहुत होंगि हों स्टाइल राजमा जोंगी बहुत ही लाज मां और वह Inhale कर सकते उसके लावा हैに देखिए आप ये कड़ी जो आप देख रहे हैं ये भाई आपको पालक के पकोड़े के साथ करी सर्फ की जाती है बढ़िया दरीकर से कड़ी हुई कड़ी रहती है और बहुत ही लाजवाग उसके लावा एक चीज जो ढाबे पर अमोमन देखने को नहीं मिलती है वह है काले चोले वली तरी बाई काले चोले रहते हैं आप बड़िया पतली तरी और ये भी होम साइल पंजाबी शायल रहता है उसके लावा यहां पर यह दाल देखेंगे दाल मकनी यह भी घर जैसी दाल मकनी रहती है जैसे घर पे हमारे बराई जाती है और यह भी आप इंजोई कर स सकते हैं उसके लावा शाही पनीर अगर आप खाना चाहें तो ये भी आपको मेन्यू में सर्फ के जाता है टोटल बारा इटम्स रहती है इनके मेन्यू में वेज्ड ले लीजिए या फिर नॉन वेज्ड तो दरो भाई यह है यहां पर स्पेशल काली मिर्च चिकन जो की आप सब्सकेञ इसकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है उसके बाद इनका जो मटन है फाई वह पतली-पतली-तरी वाला मतन रहते और चोटे chunks रंदेने तो यह कितने की ब्लेट रहते है जी, हाफ मटन की? हाफ मटन राइस रहते है सर थी हंडड का तीन सो रुबे का और जो फुल बना रहा हूँ यह फोर फिफ्टी का है यह फोर फिफ्टी इसमें कितने पीस जाते हैं जी? इसमें जो जाते हैं वो भी मसाले वाली चटपड़ी प्यास जाते है तो दो तरीके की सालड रहते है यह फोल नाइंटी की है साफ लो पती यह चेक-ाउट करो भाइसाब यह कालिम इर चिकन कितना बढ़िया लग रहा है और अब आप राइस के साथ लेदें, कितने का रहता है जी यह 180 का रहता है अब फुल 250 का रहता है, और फुल 250 का रहता है spicy normal बाजी थाली में क्या गयाता है इस परांथे वाली थाली में जैसे वैज नॉन वैज जो भी ले रहे हो चपाती का प्राइज अलग है और लच्छे का अलग है बाकी सारी चीजे सेम रहती है राइस कितने एक्स्राइड हो जो जो भी आप अड़ करवा रहे हो ना यह देगो कितने आ पढ़िया यहां लच्छा पराथ अभी आपको थाली में सबके जागां तो अगर आप पराथे वाली थाली लेना चाहे तो आप वह भी यहां पर इंजॉय कर सकते हैं किया आप आज आ आपको आप बताओ, नॉन्वेश ठाली रेडी कर रहा है जी, ये देखी जी, आपर नॉन्वेश ठाली रेडी हो रही है, कितमे की रहती है जी, टुफिफ्टी की एसा चपाती के साथ, तवा चपाती के साथ, तो सबसे पहले इसमें राइस आ गए जी, और राइस के साथ इसमें दो तव तीन तवा चपाती है घरिक एक कर्केस में सारी सबसी डाले जाएंगे सबसे पहले काली में कशिकन आगया उसके बाद इसमें आएगा ये होमस्टाइल चिकन करी कि किदै कि ये डाइइसर रूब दो चिकन की आइटमस दी जाती है ये देखिए और जैसे कि मैं ना बताया हर एक आइटम आपको बोलनेस मिलते है राइस के ऊपर भी चिकन आ गया तो जेनरेस अमाउंट ऑफ चिकन रहता है यह नहीं कि मतलब तो यह आपको कम क्वांटिटी दी जाती है और उसके बाद किसमें डाले जाता है जी राइता बूंदी का रहता रहता है गाड़ा गाड़ा रहता रहता है घर वacer वला एकदम स्टाइल का रहता रहता है का इस राइस वार साथ में सालेट और चथ्कनी आधे जाड़ घाज़े सारी ऐसे चुछे लिएत्व अजया जाते हैं और साहPNर पर फुसकी और Gesundheits तो यह जे सब्सक्रमद दिए पकर ना सब्सक्रीब आप नहीं ही आपटा लेगा आपके अंटां लिया आपका चिकंडेश जा काली मिट्च इसके आपको अगया बडे काली मिर्स भाल रहता है अगले बडकी यह बर्लस रहता जी आपको भखे लिकी होमश्ताइल च्रिकन करी यह आगई हो इस चिकन करीव में और मिर्ची वले लेंगे हम साथ में सालेट यह है जीन की मिर्ची वली सालेट और साथ में धनिये पुदीने की होमेड भूम स्टाल चिकनी यह जो नॉन्वेश थाली आप देख रहे हैं पाजी मटन के साथ अगर कोई थाली ले तो क्या रहता है उसकरी लच्छे के साथ सर पो 10 की कॉस करती है अगर यही चीज अप चपाटी के साथ लेते है तो 380 की कॉस करती है अगरी हर मील देनाल चाहि कुछ भी लाए रहे हो चाहि राइस लाए यहां कॉमबो यह थाली जो भी लाए रहे हो लस्ती अनलिमिटेड फ्री एसर सॉल्टे लस्ती है सर अच्छा जी सर पाजी ने यहां पर अपना जग लगा रखे दो और बयूर जग के अंदर लस्ती है यह बहुत ही बढ़िया और यह पाजी कह रहे है कोई भी चीज़ों जितनी मर्जी बार लस्ती लो फ्री सेल नहीं करता लस्ती पता है कुछ कुछ जगाओ पर जब जाते हैं वीडियो बनाते हैं तो देखके खाना ऐसा लगता है कि बाई जल्दी से प्लेट लगे हमारे सामने आए और हम इसको खा जाए इनका मटन इनका चिकन की आइटम देखके तो सच में मुझ से भी नहीं रोगा गया वेजिटेर जो सवाद है भाई मतलब इतने लोग इनके दिवाने हैं मतन के हर एक चीज आपको बोलनेश मिल जाए मतन लीजे चाहिए चिकन लेजे आप लक्षे परांडे वाली थाली ले लिजे आप राइस लेजे आप रूटी लेजे तो पाजी ने मुझे बोला कि जो मतने अगर आ मतन की थाली जो है वह अगर आप लेते हैं नौनमेज वाली तो वह धाइसोर में से शुरू हो जाती है और अगर लोग यहां पर राइस के साथ अलग-अलग आइटम पी इंजोई कर रहें तो भाई अगर आपको भी थाली इंजोई करनी है तो आपको कहा नोगा जी तेस न आपको मेरी रेकमेंडेशन और अगर आपने मेरे चानल को भी तक फॉलो नहीं किया वो कर लो इनका चानल है उसको भी फॉलो कर लो और वीडियो को लाइक कर दो और ऐसे बहत्रिन खाने-खाने के लिए आपको बता है यह आपको कहान है तो जल्दी से आओ खाओ और आणके कितना मदा है भै एक नंबर का स्वादे एक नंबर का मटन एक नंबर का चिकर मेंडेशन आपको